नमस्कार मैं हूँ प्रग्य बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज है 19 जन्वरी दिन शुक्रवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार विधान सभा का बजट सत्र इस दिन से हो रहा शिडू 14 परवरी तक पूरे बिहार में मनेगार राश्ट्रिय सरक्स रक्षा मा देश भर में दसवी तक पहुँशने वारे बच्चों की संख्या बिहार में सबसे अधिक सुकन्या समरिद्धी योजना खाता धारक 31 मार्श तक ये काम पूरा कर बचाए अपने खाते को सुरे कुमार यादव के स्पोर्स हर निया सर्जरी रही सफल अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अगत्तक की 25 वरी खबरो क्यों विस्तार से दिली के जिला एवं 17 नयायालियों में 990 पदों पर निकली भरती वो DSSB की अधिकारिक वेबसाइट DSSBonline.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आविदन कर सकते हैं बता दे किसके लिए आविदन करने की अंतिम तारीक 8 फरवरी 2024 तक नरधारित की गई है इसके लिएगर सेचने क्योगिता की बात करे तो मदवार को इसना तक पास होना चाहिए साथी नियुन्तम 100 सब्द प्रती मिनट की सोट हैं तथा 40 सब्द प्रती मिनट की कंप्यूटर टाइपिंग की गती होनी चाहिए हारा कि सीनियर परसनल असिस्टिन के लिए सोट हैं की नियुन्तम गती 110 सब्द प्रती मिनट होनी चाहिए सभी पदों के लिए उमि बिहार विधान सभा के बजट सत्र की शिरवाद 5 फरवरी 2024 से हो रही है जो की 29 फरवरी 2024 तक चलेगी बता दे किस बजट सत्र में कुल 17 बैठके होंगी जिसमें वर्स 2024 से 25 के आयव्यक को लेकर बिहार का बजट पेश किया जाएगा और साथ ही सभी विभागों के भी बजट के राजजेपाल राजिंद्र विश्वनात आलेरकर के दौरा अभी भाशन पर चर्चा की जाएगी और बजट के आयव्यक पर चर्चा की जाएगी मालमो हो कि इन 17 दिनों के बैठक में महा महीम राज़ेपाल का भी एक दिन के लिए होगा तो वहीं 14 फरवरी तक पूरे बिहार में मने गार राष्ट्रिय सरक्षामा बिहार सरक्षा पडिस्द द्वारा 14 फरवरी दो हजार चौर्वरी तक सभी जिलो में राष्ट्रिय सरक्षा माह मनाया जाएगा जिसमें जिलो में विवन जागरुकता कारिकरम के साथ विसीष वाहन जाँच अभियान जलाया जाएगा इस दोरान लोगों को सुरक्षिर ड्राइविंग के लिए विविन माध्यमों और सरक सुरक्षा के नियमों और एवम प्रावधानों से अवगत कराया जाएगा सिवर लगाकर ड्राइवरों के नेत्रों की जाच की जाएगी नुकर नाटकों के माध्यम से लोगों को जागडो किया जाएगा चात्र चात्राय सहित अने लोग सरग सुरक्षा का सपत लेंगे और साथ ही पेंटिंग स्लोगन एवं कुईज प्रतियोगिता का भी स्कूलोवर कॉलेजों में आयोजन किया जाएगा विवाग सचीव के द्वारा दी गई जानकारी के नसार प्रतिवर्ष देश में पांसुनियलाक लोगों के म्रित्ती हो जाती है देश भर में दस्वी तक पहुँचने वाले बच्चों की संख्या बिहार में सबसे अधिक असर 2023 के जारी हुई रिपोर्ट से है जानकारी निकल कर सामने आई है कि देश में दसवी तक पहुँचने वाले बच्चों की संख्या में विहार के बच्चों की संख्या सबसे अधिक है बता दे कि जारी के गए रिपोर्ट के अनुसार पूरे देश भर में दसवी तक पहुचने वाले 52.5 प्रतिशत बच्चे हैं जब कि सर्वे में मौडल के रूप में शामिल किये गए मुझह परपुर में उनसर दसवी तक पहुचे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि यह सर्वे देश के 26 राजियों के 28 जिलों में 14 से 18 साल के बच्चों के साथ किया गया है वहीं इस रिपोर्ट से यह भी जानकारी सामने आई है कि बिहार में असनातक करने वाले लड़किया 6.6 प्रतिशत है तो वहीं लड़के 4 प्रतिशत है बिहार के इस जिले में 20 चनवरी को लग रहा रोजगार शिविट अगर आप रोजगार की तलाश में है तो यहाँ खबर आपके लिए है बता दे कि श्रम संसाधन विवाग के नरदेश के नुसार जिला नियोरिजनाले सह मौडल कैरियर संटर नवादा द्वारा आगामी 20 चनवरी को एक दिवसी रोजगार मीला का आयोजन किया जाने वाला है प्रती रंगीन फोटो एवं बायोडाटा के साथ आयोजन अस्थल पर नरधारित किये गए समय के नुसार पहुचेंगे वहीं इसके लावा इसमें भाग लेने वाले उमिद्वार का NCS पोर्टल पर निवंधन होना भी अनिवारे है गंतन दिवस की जाकी में दिखेगी बदलते बिहार की तस्वीर गंतन दिवस के मौके पर बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में 17 तुक्रियों के द्वारा परेट किया जाएगा वहीं इसके लावा इस तौरान कुल 13 जाखाना दिकलेंगी जिसमें बिहार की बदलती तस्वीर को दिखाया जाएगा बता दे कि संजय गांधी जैवे कुध्यान के 50 साल पूरे हो गए है ऐसे में सको लेकर बाग शेड और बंदर को भी जहांकी में दिखाया जाएगा और इनकी अलग-अलग कहानी साचा की जाएगी इसके लावा बिहार सरकार की योजना जैसे मिडल ला नौकरी पाव की भी जहलक जहांकी के माध्यम से दिखाया जाएगी जो बिहार राची खेल प्राधिकरन के द्वारा विकसत किया जाएगा वहीं बिहार सिछा पड़ योजना पड़िसत के द्वारा बिहार में स्कूलों की बदलती तस्वीर को दिखाया जाएगा स्रम संसाधन योजना के जरीय स्रम से रोजगार तक पहुंचे योजना को दिखाया जाएगा पटना नगर निगम के ओर से कचरे को कैसे अच्छे तरीके से फिर से उपयोग में लाया जा सकता है इसको लेकर जांकी दिखाई जाएगी मदनिशेद एवं उतपाद विभाख के दौरा नशा मुक्ती के बे मिसाल 7 साल को दिखाया जाएगा परेटं विभाग के ओर से ईको टुरिस्म की जांकी दिखाई जाएगी माधिमिक सिक्षक पातरता परिक्षा हेतु जारी हुआ डमी एडमिट कार्ड इस दिन तक कर सकते हैं सुधार माधिमिक सिक्षक पातरता परिक्षा के लिए बिहार स्कूल एक्जामिनेशन बोर द्वारा दूसरा डमी एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है उमिद्वार इस admin card को log in credential के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं यदि किसी प्रकार की समस्या इसमें आ रही है तो आप इसके आधिकारिक website पर जाकर user ID और password log in करके इसे ठीक कर ले सुधार करने का समय 24 जनवरी तक ही दिया गया है 20 जनवरी को राजेपाल करेंगे बिहार केसरी की प्रतीमा का अनावरन अगामे 20 जनवरी को बिहार के औरंगाबाद जिले ओबड़ा मध्य विद्याले में बिहार के राजेपाल राजेंदर विश्वनात आलेरकर के द्वारा बिहार केसरी वपुर्व मुख्यमंत्री डॉक् प्रदेश अध्यक सम्राः चोधरी पुर्वसांसर डॉक्टर अरुन कुमार सहित अन्य गन्माने लोग भी मौजूद होंगे पतादिक इस बात की जानकारी श्रीकृष्ण सिंग स्मृती मंच के सदस्यों के द्वारा दी गई है उनके द्वारा दी गई जानकारी के नसार इस कारीक्रम को लेकर ओबड़ा हाई स्कूल के मैदान में दो मंच का रणमान कराया जा रहा है वहीं स्तुरान कई इंसान स्कृतिक कारीक्रम का भी आयोजन किया जाएगा ऐसे में इसको लेकर बड़े स्तर पर तयारियां की जा रही है सुकन्या सम्रिद्धी योजना खाताधारक 31 मार्च तक ये काम पूरा कर बचाएं अपने खाते को अगर आप भी सुकन्या सम्रिद्धी योजना के खाताधारक हैं और आपने अब तक एक वितवर्ष में 250 रुपे में की मिनिममम राशी इसमें निवेश नहीं की है तो यह खबर आपके लिए हैं बता दे कि सुकन्या सम्रिद्धी योजना के खाताधारक को 31 मार्च 2024 तक 250 रुपे की मिनिममम राशी का निवेश चरूर कर ले क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो आपके खाते को निस्क्रिय कर दिया जाएगा जिसके बाद अगर आप अपने निस साल की हो जाती है तो आप उसे लगपती बना सकते हैं मारमों के प्तलाल सरकार की ओर से खाते में जमाराशी पर 8.92 शुने फीस्दी के हिसाब से ब्यासदर ओफर कर रहते हैं विहारी पहचान में आज हम बात करेंगे केके गोस्वामी के बारे में कृष्नकान गोस्वामी एक भारतिय टेलिवीजन और फिल्म अभिनेता है जो भारतिय टीवी धरावाई को हिंदी गुजराती मराथी बंगाली भोजपुरी फिल्मों और धरावाई को में दिखाई देते हैं 27 साल से अधिक के ओन स्क्रीन करियर में गोस्वामी को स्टार पडिवार अवार्ड जी रिस्ते और कई अने सहित कई पुरुसकार प्राप्त हुए हैं वफल्मों और श्रिंखलाओं में तीन से अधिक पीडियों के लिए सबसे मिलनसार प्रकृती अभिनीता है मध्यमवर के वैफसाई के बेटे से लेकर एक प्रसद अभिनीता तक गोस्वामी ने जुनियर जी में सहयक खलनाया के रूप में अपना करीर श्रू किया उसके बाद विक्राल गबडाल में गबडू के रूप में एक प्रमुक भूमिका निभाई के के गोस्वामी ने 2005 में सब तीवी के गुडरगू में पप्पु महराज प्रमुक के रूप में भूमिका निभाते वे ग्रिटर स्टेंडम क्राप किया अगोस्वामी ने सोनी टीवी पर संकट मोचन महाबली हनुमार नामक शो में खली बाली की भूमी का भी निभाई है इसके साथ उन्होंने कई अने शो में भी काम किया है यह भारत के सबसे छोटे अभिनियताओं में शेहिक हैं कोसी रीजन में शुरू होगी चाय की खेती बिहार सरकार के क्रिसी सचीफ संचय कुमार अगरवाल के द्वारा बीते दिन कोसी निरिक्षन भवन में विभागे पदादिकारी और कर्मियों के साथ बैठक की गई जिसमें उन्होंने जानकारी देते वे कहा कि सुपॉल जिले के सीमावर्ती इलाके सहित अने जगों पर चाय की खेती की शुरुवात की जाएगी और इसके लिए किसानों को सरकार की ओर सिनुदान के रूप में सहायता भी उप्रब्द करवाई जाएगी इसके साथ ही जिल जाली के निवेशकों को एक फरवरी से मिलेगा येला भारत के पिंसन शित्र के नियामक पी एफर डिये यानि कि पिंसन फॉर नियामक और विकास प्राधिकरन के दौरा एंपियस के निकासी नियमों में कुछ बदलाओ किये गए हैं जो एक फरवरी दोहजार चौबस से ल विकलांगता या अक्षमता के कारण चिकसा या अकशमिक खर्च अपने स्वयम के उध्यम या किसी स्टार्टप के सापना या शेहर के नाम पर या कानों ने रूप से विवाहे जिवनसाथी के सेंवत नाम पर आवाश ये घड़ या फ्लैट की खरी दिया नर्मान जैसे का बिहार लोग सेवा योग के द्वारा आयोजित की गई दूसरे चरन के सक्षक भरती परिक्षा में चरनित हुए सक्षकों को 81 विवन प्रसक्षन केंद्रों पर आवास ये प्रसक्षन दिया जा रहा है और अब तक 36,000 सक्षकों को प्रसक्षन दिया जा चुका है वहीं बाकी के तरीके, स्कूल संचालन के तरीके बच्चों से कैसे बात करनी है। आधी चीजों के बारे में जानकारी दी जा रही है। परेटन के अपार संभावनाएं यहां हर साल बड़ी संख्या में परेटक आते हैं उन्हें बहतर सुधा देखकर हम उन्हें हर साल बुला सकते हैं इससे हमारा परेटन और होटल उद्योग कावी पढ़ेगा और राज्य में नौकरी वर रोजगार के अफसर भी बढ़ेंगे हमारा राज्य क्यान और मोक्ष की धर्ती है ऐसा कोई कारण नहीं है कि आप यहां निवेश ना करें उन्होंने कहा कि हम सहयोग की उमीद नहीं करते हैं अपनी इक्षा सकती के बल पर हम अपने प्रदेश को खुद के दम पर विक्सत करेंगे राज्य में 21 जन्वरी तक जारी रहेगा शीत लहर का कहर सर्थ पचुआ हवा के कारण पटना समेट प्रदेश के अधिसंख्य भाग में कडाके की थन पर रही है घणा-कोडा भी छाड़ा है मौसम विग्यान केंद्र के नुसार 21 जन्वरी अर्थात अगले चार दिनों तक वीसंख्य ठंड से रहात मिलने के आसार नहीं है इस दौरान घणा-कोडा वा शीत दिवस को लेकर चितावनी जारी की गई है मौसम विभाग की माने तो बिहार में 26 जन्वरी के आसपास एक सक्तिशाली पश्मी विछोब बन रहा है इसकी वज़े से बिहार में 26 या 27 जन्वरी को बिहार के कई जिलों में बारिश हो सकती है इससे ठंड बढ़ेगी मैं आयमडी बिहार के द्वारा जारी के गई पुरवानुमान के नुसार आज यानी की 19 जन्वरी को राजी के कुछ स्थानों में शीत दिवस होने की संभावना जताई गई है इसके साथ ही राजी के पुरव एवं मध्य भाग के एक या दो स्थानों में सुभा के समय घना कुहांसा चाय रहने की संभावना जताई गई है आयमडी बिहार के ओर से इसको लेकर यलो अलर्ट जारी किया गया है वह इसके लावा राजी के पश्चिम भाग में सुभा के समय हलके सी मध्यमस्तर का कुहांसा चाय रहने की संभावना जताई गई है और विभा के ओर से ग्रीन अलर्ट चारी गया है बिग बॉस बारफेम दीपक ठाकुर की बहन बनी अफसर बिग बॉस बारफेम और सिंगर दीपक ठाकुर के द्वारा अपने सोचल मीडिया पर एक जानकारी साजा की गई है उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करते वे कैप्शन में लिखा है किस खुशी को सब्दों से बयान नहीं लिखिया सकता मेरी चोटी बहन वीपेस से एक्जाम क्लियर करके पंचायती राजपदादीकारी बन गई है बोले तो अफसर बन गई है रिजल्ट आने के बाद से भावनाओं का सलाब उम्रा है बहन तुमने सपना मापापा का सबका नाम रोशन कर दिया सबका मान सम्मान बढ़ाया है तुमने अपनी मेहनत के दम पर आज बीपियस से क्लियर करके ये सावित किया है कि हर गरीब मध्यम वरगिये पडिवार भी बड़ा सपना ना सर्फ देख सकता है बलकि उसको पूरा भी कर सकता है ये पूरी उम्र हम लोगों को पढ़ाने और अपने अपने छेतर में काम्याब करने में जोक दी क्या-क्या नहीं सुने बोलो खुश खुश रहो और तरक्की करो आगे बढ़ो अब अगला मुकाम यूपीएसी होना चाहिए मचली के आर में शराब की तसकरी बिहार में पुनरूप से शराब बंदी है इससे हम सभी वाकी फैल लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तसकरी से जड़े मामले सामने आते रहते हैं हलाकि इन पर नकेल कसने के लिए उतपाद विभाकी टीम के ओर से कई कोशिशे की जा रही हैं लेकिन इसके बावजूद भी सराब तसकरों के द्वारा तसकरी के लिए नए नए तरीकों का नजात किया जा रहा बता दे कि ताजा मामला सारंजले का है जहां नगर निगम उपचनाओ को लेकर छप्रा शहर में उतपाद विभाकी टीम के द्वारा वहनों की जांच परताल करने के दौरान एक पिकप वैं से मचलियों की आर्मे आइस बॉक्स में सरी मचलियों के नीचे से असी काटन वि परतिशी शिराब बरामद की गई है बता दे किस सम्मद में सारंजले के उतपात अधिक शक्रजनीश खुमार के द्वारा जानकारी देते वें बताये गया हूं कि उतपात विभाकी टीम के द्वारा दोनों वहनों से ब्रामद शिराब और वहनों को जब्त कर लिया गया है और आगे की काड़वाई की जा रही है बिहार के प्रांचली राज को दिल्ली में मिलेगा वीर गाथा अबॉर्ड का सम्मान बिहार के मुंगेर की बेटी प्रांचली राज के द्वारा 13 वर्ष की छोटी से उम्र में एक बड़ी सफलता हासल की गई है द्रसल प्रांचली राज का चेयन सूपर सौ वीर गाथा विजिता के रूप में हुआ है ऐसे में अब प्रांचली राज को देश की राजधाने दिल्ली में आयोजित होने वाले गंतन दिवस परेड समारों में अतीती के रूप में बुलाया गया है जिसमें देश भर के 1,37,00,000 स्कूली चात्र चात्राओं के द्वारा भाग लिया गया था और उनके द्वारा प्रिंटिंग, फोटोग्राफी, निबन्ध, कवीता और मुल्टी मीडिया वीडियो की विधा में सभागिता दिया गया था इसी प्रतियोगीता में प्रांजली राज के द्वारा मल्टीमीडिया प्रेजंटेशन वीडियो के छेत्र में भारत के छेत्र में जंजातीय आदिवासी समुदाई विद्रो विशोथ पर अपनी रचनात्मक एवं कलनात्मक प्रतीभा का पड़िचय दिया गया था बतादे जहां उनका स्रिक्रिष्ण चेतना विचार मंच द्वारा पटना के स्रिक्रिष्ण मेमोरियल हॉल में आयोजिस समारों में भवे स्वागत किया गया वहीं जुरान मोहन यादप के द्वारा बिहार और यूपी के यदवन्सियों को गीता का अउपदेश और भगवान राम कंस का वध कर दिया उसके बाद भी सत्ता की कुर्सी पर नहीं बैठे ऐसा यादप समाज से निकले भगवान कृष्ण ही कर सकते हैं लोग तंतर को जिंता रखने में हमारे समाज की एहम भोमिका है यादप समाज के लोग गाई पाल कर भी अपना जीवन चलाते हैं इसके सा और कभूल गए है और इसमें एहम भूमिका प्रधान मंत्री ने निभाई है मेरी नजर में महात्मा गांधी से बड़ा कोई हिंदू नहीं है जिस वक्ति को गोली लगी लेकिन फिर वे हे राम कहते वे दुनिया से विदा हो गया उन्होंने कभी राजनिती और धर्म का घा पाने की कोशिश की है जिसके बाद उन्होंने जर्मनी में अपना सर्जरी करवाया है ऐसे में अपने सर्जरी से पूरी तरह उभरने में कम से कम एक महीने का समय लगेगा जिससे कि अब यह कयास लगाए जा रहे हैं कि सुर्य कुमारी आदव आई पेल के दुरान वापसी कर सकते हैं जिसके दान मंतरी चुना गया हिमाचल प्रदेश में 1975 में भुकंपाया पड़िवन विमान पर हमले के बाद सरायोवों से लोगों को बाहर निकालने का काम 1994 में राश्टर संग अधिकारियों ने स्थगत कर दिया सानिया मिर्च 2005 में लॉन टेनिस के ऑस्ट्रेलिया ओपन के तीसर में मराथी भाषा के सूप्रसिद साहितेकार विश्नु सखाडाम खांडेकर का जन्मुआ उनिस्वपांच में सांती निकेतन की नीव डाले वाले और ब्रहम समाज के स्थापना दिविंद्रनाथ बाबु का जन्मुआ उनिस्वपांच में फिल्म जगत के मशूर पिंद्रनाथ टागो निधन हुए थें 1990 में भारतिय विचारक और धर्मगुरू आचारे रजजनीश का निधन हुआ था 1995 में हिंदिस साहितेकार उपंद्रनाथ अशक का निधन हुआ था 2010 में कंणर फिल्मों के प्रसित अभीनेता के एस अश्वात का निधन हुआ था 2012 म पिराजनतिक विचारत एवं लेखक रजनी को ठारीका ने धन हुआ था वारल कमें आजम बात करेंगे कौशल भारत कुशल भारत योजना के बारे में सोशल मीडिया पर कहीं सूचनाय वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये ज़रोई नहीं है इसी कड़ी में आजम बात करेंगे कौशल भारत कुशल भारत योजना के बारे में दरसल P.I.B. ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि ऐसा दावा किया जारा है कि कौशल भारत कुशल भारत योजना के तहत ग्रहक सिवा प्रतिनिधी की निक्ति की जाएगी एवं 28,000 रुपे मांदे दिया जाएगा निक्ति से पुर्व 1350 रुपे का पंची करन सुलक देना होगा P.I.B. ने अपी ट्वीट में आगे लिखा है कि एदावा फरजी है सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है फोन पर बार बार आने वाले विग्यापन को हटाई ऐसे फोन इस्तमाल करते समय अगर बार बार विग्यापन आता है तो यूजस को काफी कुछ सा आता है लेकिन क्या आपको पता है कि आप फोन पर आने वाले इन आड्स को हटा भी सकते हैं इसके लिए आपको कुछ steps follow करने होंगे अगर आप भी अपने phone पर आने वारे इस ads को हटाना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने phone की settings में जाना होगा और इसके बाद आपको Google पर tap करना होगा फिर manage your Google account पर जाना होगा फिर जैसे ही आप इस पर tap करेंगे तो आपको data and privacy का option मिलेगा इसके बाद जब आप इसको थोड़ा नीचे की तरफ scroll down करेंगे तो मिलेगा personalized ads इसके नीचे personalized ads के नीचे आपको my ad center option मिलेगा जैसे ही आप इस पर tap करेंगे तो आपके सामने personalized ads का toggle आ जाएगा जिसे आपको off कर देना होगा, अब settings में जाकर Google पर tap करना होगा और फिर delete advertising ID पर tap करके इसे delete कर देना है, इसके बाद आपको phone पर किसी भी तरह की कोई add नहीं दिखाई देगी दिखागाट पर अगले सब्ता से ले water sports का रोमाच, अगर आभी water sports में रूची रखते हैं तो यहाँ कबर आपके लिए है, बता दे कि बहुत जल्दी बिहार की राजधारी पटना में इस दिखागाट में लोगों को water sports का रोमाच उठाने का मौका मिलने वाला है, दरसल अग प्रती वक्ती 250 रुपे और 8 सीटर का, प्रती वक्ती 200 रुपे शुलकर रखा गया है, बता दे कि गंगा में 350 से 500 मीटर के दाइरे में water sports होगा, मालमों की पटना के लावा दरभंगा, बांका, मुंगेर, जमुई, मोतिहारी और पोर्णिया में भी फरवरी के महीने से water sports की सुधा मिलने वाली है, इसके लिए तेजी से काम किया जड़ा है, हम प्रते दिन आपसे पांच S.S.S. जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे, जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरोगा समेत S.S.C. जैसे अने प्रतियोगी परिक्षाओं में काम आएंगे, सवाल लितिहा का उदघाटन किया है, ओप्षणे माद्र प्रदेश, ओप्षंप उत्तर प्रदेश, ओप्षंसी आन्दर प्रदेश, ओप्षंडी गुजरात इसकासा है उत्तर एंडर प्रदेश, अगला सवाल, हाली में भारत और Sabla雪 प्रतिव की अगला सवाल, हाली में कहां में सरक सरक्षा पड़ C2 राष्ट्रे कौन क्लेव का आयोजन किया गया है अप्शन A महराष्ट्र, अप्शन B नई दिल्ली, अप्शन C नोएडा, अप्शन D लखनाउ इसकास ताही उत्तर है अप्शन B नई दिल्ली अगला सवाल, राजगीर के ब्रहमकुंड का ओसत आपमान कितना है अप्शन A 40 डिग्री सेल्सियस, अप्शन B 48 डिग्री सेल्सियस, अप्शन C 87 डिग्री सेल्सियस, अप्शन D 24 डिग्री सेल्सियस इसका सही उत्तर है अप्शन A 40 डिग्री सेल्सियस अगला सवाल, मुकामा ट्याल में सरवाधिक जल किस नदीका होता है? उप्शन ए फल्गू, उप्शन भी हर्षड, उप्शन C पुनपुन, उप्शन D क्यूल? इसका सही उत्तर है उप्शन ए फल्गू इसके साथ ही बढ़ते हैं अचके सवाल की और आज का सवाल है? आप सरक पर ट्राफिक नियमों का पालन करते हैं या रही? अपना जवाब हमें अमारे कॉमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए तरह हैं बिहारी नियूज और साथी अगर आप यूटूब से देखना जान को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप फेस्बुक से देखना है तो पेस को फॉलो करना ना भूलें धन्यवाद